दोस्तों जन्रल पाइस से अलिमेंटर शेटर वीडियो लेकर आए है आज बात होगी हमारी हमकुलते वेड पेच को कि दिवाइडर विजेट यह कर सकते हैं फंक्शन फीचर के बारे में डिवाइडर यहां पर फंक्शन फीचर क्या है इले में कैसे और क्यों करते हैं आखिर इसका उनिंग का फाइदा क्या है इसे क्या वेणिफिरे हम किस तरह की यहाँ पर कुछ few डिजैनिंक फ्र है इसकी डवाइडर कि किस सबस्क्ता काम करता है जैसे की डिशंव क बात हुं की टारे से पाउट से रिलेटिट होगी तो एलेमेंटर में डिवाइडर जानने के लिए चीखने के लिए इसी करने के लिए इस वीडियो को कंटीनिव सुरूब से लास तक जड़ूर देखें नमस्कार दूस्तों आप देख रहे हैं बेसिक कंप्यूटेंदी तो डिवाइडर का मतलब आप यहाँ पर लाइन ड्रो करते हैं लाइन यहाँ पर आप किसी भी तरह की कर सकते हैं और उसकी फॉर्मेटिंग कर सकते हैं इसमें कलर दे सकते हैं लाइन की बीच में कुछ नैम लिखना है वह आप यहाँ से कर सकते हैं तो कैसे युच्छ करेंगे डिवाइडर को तो उसकी लिए दूस्त हम यहाँ पर पर कॉलम इस्ट्रक्टा लेंगे तो प्लेस पर क्लिक करते हैं किलिक करने के वाद यहां पर हम एक ही कॉलम में यूज करेंगे तो आप कितनी भी कॉलम में यूज कर सकते हैं हम प्रैक्टिक्स तोर पर एक कॉलम में यूज करेंगे डिवाइडर को ओके तो यहां पर हम एक कॉलम ले लेते हैं एक कॉलम लेने के बाद दोस्तों प्लस पर कि क्लिक करने के बाद दोस्तों यहां पर divider माउस को अलब ड्रेट करके यहां पर इसे छोड़ देंगे तो यहां पर divider के function पीचर आजाएगे यूज करने के formatting यह कर सकते editing करने के content style in advance तो हम सभी को पढ़ते हैं कि करके पहले दोस्तों यहां पर style यहां पर solid आ रहा है आप इसकी जो line है उसे आप change करना चाते है style को जैसे कि आपज़ डवा लाइन चाहिए इस कि किलिए करेंगे तो यहां पर double line आएईगी जीग जीग जएगे इसे कर सकते हैं ना इन यहां पर जिग जर्वाली आजाएं demain जिगजय वाली आती है यह ने मल्टिपल चाहिए बल्टिपल आजाएगी तो जैसी आपको लाइन चाहिए वैसा आप रख सकते मैं यहां पर करली ले लेता हूँ यह करली यहां पर आगे तो प्रैटिक्स के तोर पर हम इस लाइन को ले लेते हैं और दूस्तों विद तो यहां पर मैं इसे कर देता हूं अभी 100% ठीक है फिर दोस्ते यहां पर एड़ एलिमेंट तो यहां पर टेक्स इस पर किलिक करेंगे तो आप यहां पर टेक्स लिख सकते हैं लाइन के बीच में ठीक है तो यहां पर टेक्स डाल सकते हैं तो कुछ भी आप डालना जाए तो एक्सफाज जाल सकते हैं मैं प्रैटिक्स दोर पर यह डाल देता हूं तो तो जो आपको लगे वह सकते हैं सिंपर से क्लिक करेंगे आपको लाइन कैसी चाहिए as a यहां से हैं कर सकते हैं ग Зем करें लाइन कुछ लाइन का रह गर एलिमेंटर में अगर लाइन फंक्शन के सकते विजिट आपको यूज़ करना आएगा तो आप किसी भी तरह की अपने इसाब से लाइन को ड्रो कर सकते हैं तो बहुत से लोग यहां पर अलगला इस्टाइल की लाइन है चाहिए होती है तो उनको फंक्शन फीचर नहीं मिलता तो यहां पर इस्टाइल दी गए हैं यहां से आप कर सकते हैं उसके बाद यहां पर अलाइमेंट वगरा भी सेट कर सकते हैं अगर आपको लगे मुझे लाइन का प्रतिशत कम करना है च्छोटी लाइन करना है तो यहां पर विद की स्लैड है यहां से चेंज कर सकते हैं हना ठीक है तो यह content में यह line का आप यह function feature पढ़िए और जब भी line draw करने की बात आगी तो आप इनका use कीजे ठीक है तो आप केवल function feature पढ़ रहा है ठीक है यहाँ पर style पर जाएंगे तो style पर यहाँ पर color है तो line में जैसे आपको color की requirement है तो आप color दे सकते हैं यह देखिए जो भी आपको color पसंद आए वह आप दे सकते हैं ठीक है यहाँ पर देखिए जैसे कि दोस्ते हैं मैं website खोल लेता हूं अपनी जो यह लाइन दिख रही है यहाँ पर एलो फिर यह आ रहा है नेम तो यह मैंने यहाँ से इसी से किये है एलिमेंटर में हाना तो इस तरह की आपको लाइन ड्रो करने तो आपको यह फंक्शन आना चाहिए यह विजिट उसकरना आना चाहिए ठीक है हाना तो यहाँ पर आपका यह color हो जाएगा अगर बिद आपको बढ़ानी है लाइन की देखिए बिद भी हो जाईए यह देखि हाँना यहाँ पर यहाँ से आपकर चाहिए यहाँ सो पते हैं यहाँ पर टेξ पर तो आपका जो घंक्लो करक सकते हैं ऐसे कวยह गmber होाँना ती ऐसे कि है कि आपको टेक्स कलर देंगि की आया और और यहाँ पर टाइप शक्रापी यह उस पर जाएंगे तो यसका निश्च dedic म बोल्ड आपको कितना कज़ेंगे वो कर सकते हैं यह पर ट्रांसफोर्म अपर केज लोर केज वगरा कर सकते हैं यहां से हना सारी दिये Capitalize करने यह या Normal करना तो Type-Araphy है Type-Araphy में इससे Relyated होता है या Normal करना है या Italic करनी यहां से आप कर सकते हैं Oblig भी कर सकते हैं ठीक है इसे Default रहने देते हैं Decoration में आप यह Underline कर सकते हैं या Overline भी कर सकते हैं जैसी आपकी Required Window वैसा कर सकते हैं सेडिफोलिट रहने दीता हूँ लाइन हैट आपको कैसी चाहिए कहाँ से है कर सकते हैं लैटर स्पेसिंग यहोः Iggy तो किसी-किसी टेक्स में लापको लारूरत है तो यहाँ से पर कर सकते हैं पूरी आपको सेटिंंग फंक्शन यहांप दिये गाए है यहाँ झाले वह आप यहां से कर सकते हैं तो यहाँ पर फिर है ड्स ट्रॉक इस पर सकते हैं कितना आपको चौए ह идो कुछ गूं तो पोजिशन का मदब दोस्तो जैसे कि यहां पर हिंदी लिखाई वर्ड हना यह लाइन डो आप ऐसा करना चाहते हैं तो देखिए दोस्तों यहां पर है इस पर क्लिक करेंगे लेफ्ट में तो आपको यह टेक्स इदर आजागा लाइन इदर आज़ागी जैसे कि मैंने यहा अगर शाल्य कर सकते हैं तो आपको इसारे फटेशर आने चाहिए यहा पर तो आप अच्छे तरीकी से कोई लाइन कोट्रोग कर सकते हैं और उसकी formatting कर सकते हैं फिर दोस्तों advanced चलिए हम advance को पढ़ेंगे हैं इस पर click करेंगे फिर ओप margin तो यहां से आप set कीजिए कितना आपको margin चाहिए एंड Uhr पैडिंग आप इहां सेट कर सकते कितने आपको पैडिंग चेह एंड नीचे आएंगे दुस्तो है तो यहान पर पुजिशन आप कर सकते है favor कर सकते हैं आप जो भी आपको लगे वह आप यहां से decide कर सकते हैं डिफॉल्ट रहनी देता हूँ देता हूँ जैसे कि अगर आपको लगे पुझे लाइन में कोई animation देना है तो यहां से आप दे सकते हैं भूछ से लोग कुछ एक त्रीपटर outright कर सकते हैं यहँ से कर सकते हैं तो हम इसमें अभी कुछ ऐशा हम नहीं हम इसको पहले जैसा कर देते हैं तो आप इनको अपना सबसे कर सकते हैं इस आघ में तो यहां zessive कर सकते हैं ऑफसेट वाय ऑफसेट यहाँ पर एक से हया ना होरग्जनल्य यानीं कि वर्टिकल एक्स-वाय यहां से उपम craftsना चेंट कर सकते हैं यह वह हम Active क्राल सकते हैं पर कर सकते यहां से यहां पर निचे आएगे तो यह फिर बैग्गरावंD ऌल यह आपके लाइन के बेगग्राउंड में जाएगा ठीक है जो विज्जह्ट विसके इस पर जाएगे कैसा कलर आपको चाहिए यहां से आप कर सकते हैं यहां पर यहां से कर सकते हैं अगर आपको चाहिए इमेज डालना तो इमेज यहां से आप डाल सकते हैं ठीक है एन बॉर्डर पर जाएंगे तो यह बॉर्डर किस पर काम करेगा आपके विजेट के या कह सकते हैं फंक्शन फीचर है न यहां पर बेक्ग्राउंड कर लग कुछ ठीक नहीं लग रहा मुझे मैं इसको कर दिता हूं अगर दोस्तों आप अपनी लाइन को मोवाइल डिवाइस या कैसे टेबलेट या डेश्ट डिवाइस पर हाइट करना चाते तो सभी को इनेवल कर दीजिए अगर नहीं करना चाते तो इनको डिशेवल रहनी दीजिए फिर ऐगरा है एट्रिब्यूट है यह प्रियूम कंचर में आपको पड़ा दी तो viewpoint function feature की नालेज हुई तो आप किसी वी तरए की लाइन को dubra कर सकते हैं कोई भी अगर बैपसाट बना रहे हैं पूज जैसी चाहे वैसा आप के हैसे साइट की साइट किसी भी एरियमें लाइन ड्रोग कर सकते हैं Elementor की इन फंक्शन फीचर के तवर अगर इनकी पूरी नौलीज होगी किसी भी तरह की यहां पर लाइन आप ड्रोग कर सकते हैं मैंने यहां पर आपको लाइन ड्रोग करना स्टाइल चेंज करना विद हाइट बढ़ाना गठाना सब बता दिए यहां पर ए मैंने इस पर क्लिक करेंगे तो यहां पर मुझे ट्रेन करेंगे देखिए यह ट्रेन आ गई एन मुझे चाहता हूं कि यह ट्रेन को साइड मों हो जाए तो उसके लिए दोस्तों स्टाइल में जाएंगे यहां पर स्टाइल में आइकन और यहां पर मैं इस तरह रखना चाह पीचर का यूज करेंगे कोई भी काम कर सकते हैं आयोप आपको काफी लगा दोस्तों इसी तरह की लिए हमारे चैनल पर बने रहे हैं और फ्रेंट हैं बाई बाई